अब आपको गुर्दे में और पित्ते में पथरी यानी किडनी स्टोन या गैल ब्लैडर स्टोन होने पर।
अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 7H News सच को रखे आपके आगे।
सैयद सलीम साहब ने यह कहा कि।
सैयद सलीम सोशल एक्टिविस्ट ने यह कहा कि रमज़ान के पाक महीने में हमेशा सारे लोग इबादतें करते हैं और अपने गुनाहों को माफ़ करने की कोशिश करते हैं, लेकिन ऐसे महीने में एक्सपो के नाम पर जो बेहूदगी की जा रही है शहर हैदराबाद में, कुछ कॉमेडियंस की जानिब से और कुछ फिल्म स्टार्स को बुलाकर नचाया जा रहा है और कॉमेडी की जा रही है, ये किस हद तक सही है? सैयद सलीम ने ये बात कही। सैयद सलीम साहब ने इस पर क्या कहा, आइए सुनते हैं तमाम तफसीलात इन्हीं की जुबानी।
अल्लाह के लिए जो है तुम लोग ऐसे वीडियोस मत बनाओ। तमाम यूट्यूबरों को मैं वार्निंग दे रहा हूँ। और ये जो मुनव्वर फारूकी को, इसको फारूकी को आज लेके आए लोग, उनको मैं कह कहूँगा कि तुम लोग बिल्कुल नस्ल हराम हो, तुम लोग मुसलमान नहीं हो, क्योंकि वो वाक़या शायद तुम लोग भूल गए राजा सिंह वाला। और ये एक्सपो के नाम के ऊपर हैदराबाद के अंदर जो कुछ हो रहा है, मैं तमाम उलमा इकराम से कहूँगा कि इसकी मजम्मत करें। आप बैठ के तमाशा देखना आपका काम नहीं है, आलिमों का, हमारे हमारे मौलानाओं का, आलिमों का, मुफ्तियों का। आप अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ दोस्तों, बुज़ुर्गों, मेरी माँ और बहनों, आजकल हैदराबाद के अंदर मुक़द्दस रमज़ान के महीने में एक्सपो के नाम के ऊपर बदतमीज़ी की जा रही है। रमज़ान के मुक़द्दस महीने को पामाल किया जा रहा है। ये ताख़ रातें हैं दस दिन के, और ये ताख़ रातों की बड़ी अज़मत है। कलाम मजीद में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने लैलतुल क़द्र का ज़िक्र किया है, जो एक हज़ार साल के रातों के बराबर है। उन एक हज़ार साल के रातों को तलाश करने का हुक्म दिया गया है, तो उनको आपको एक्सपो में तलाश करने के लिए नहीं बल्कि इबादत करने का हुक्म है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस दिन एतिकाफ़ में होते, सारे सहाबा इकराम एतिकाफ़ में बैठते और उस रात को तलाश करते। लोग इबादतों में, ज़ईफ़ लोग इबादतों में घर में बैठ के जो है लैलतुल क़द्र की जो है को तलाश करते हैं, दुआ करते हैं। ऐसे में हैदराबाद के अंदर देखा जा रहा है कि कुछ यूट्यूबर्स और कुछ अपने मफाद के लिए, कुछ चार पैसे कमाने के लिए एक्सपोस लगाए गए। और लास्ट ईयर जो है करिश्मा कपूर को लाया गया, ये टाइम रवीना टंडन को रवीना टंडन को लाया गया, और आज देख रहा हूँ मैं कि मुनव्वर फारूकी को लेके आया गया। आप लोगों को याद है ये मुनव्वर फारूकी को लाने वाले अभी वो एक चिकना मिठा इरफान और वो छिछोरा शहबाज, ये छिछोरे मिल के इसको लेकर आए। आप लोगों को याद है इसकी तरफ से कितना बड़ा जो है हैदराबाद के अंदर एक बड़ा जो है फसाद हुआ।
कितने हमारे दिलों को तकलीफ़ हुई है मुनव्वर फारूकी की तरफ से। के टी आर इसको दावत दे के बेंगलोर से हैदराबाद को आने के लिए कहा और मलून काला लिंडो राजा सिंह जो है उसको वार्निंग देते रहा कि हमारे भगवानों को गालियां देता है, इसको हैदराबाद ना लाया जाए। उसके बाद दूसरी मर्तबा भी उसने मलून ने जो है वार्निंग दिया, लेकिन उसके बावजूद भी इन लोगों ने उसको यहाँ लाया। वो भगवानों को, देवी देवताओं को गाली देता है खड़े के, उनका मजाक बनाता है। नतीजा क्या निकला कि वो मलून गुस्ताख रसूल काला लिंडो राजा सिंह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी किया। एक्शन रिएक्शन रिएक्शन एक्शन, यानी तुम लेके आए, मैं जो है उसके बाद मैं जो है मुसलमानों को जो है के दिलों को तकलीफ़ पहुंचाऊंगा। उसने वो वीडियो बनाया, हैदराबाद में हंगामा हुआ, नौजवानों ने प्रोटेस्ट किया। आज उसको भूल कर जो लोग लेके आए हैं वो तमाम लानती हैं, उनके ऊपर मैं लानत भेजता हूँ जो मुनव्वर फारूकी को दोबारा हैदराबाद में लाए। उसकी तरफ से हैदराबाद में हमको इतना बड़ा दिल दुखा कि उस कुत्ते राजा सिंह की सुवर की तरफ से जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की गई। एक्सपो के नाम के ऊपर रातों में ख़वातीन का जाना और लोगों का जाना वहाँ पे, और जो है वहाँ पे छिछोरापन, ये तमाम चीज़ें वहाँ हो रही है। मैं इन तमाम की मजम्मत करता हूँ, तमाम यूट्यूबर्स को वार्निंग देता हूँ, जितने यूट्यूबर्स हैं तुम लोग कोई भी अपना वीडियो बनाओ, मुझे कोई इतराज़ नहीं है। तुम लोग हंसी मजाक के बनाओ, सोशल एक्टिविटीज़ के बनाओ, जो बनाना है बनाओ, लेकिन इस्लाम के नाम के ऊपर, नमाज के नाम के ऊपर, रोज़े के नाम के ऊपर, तरावी के नाम के ऊपर, तहज्जुद के नाम के ऊपर अगर वीडियो बनाएंगे तो जो है मैं तुम लोगों का पीछा करूंगा, तुम लोगों को आवाम के दरमियान में लेके आऊँगा, आवाम के दरमियान में तुम लोगों को लंगा करूंगा। एक और एक यूट्यूबर है, वो कह रहा है कि क्या रोज़ा रहने के बाद, सहरी करने के बाद रोज़ा जब शुरू हो जाए, तलब है तो सिगरेट पी सकते हैं क्या? अरे किस किस्म के आप लोग भाई, आप लोगों को एक लेके आके बिठा रहा है गैर मुस्लिम औरत को मेकअप करके, बेगम तुम कौन सी नमाज़ पढ़ रहे हो, तहज्जुद की पढ़ रहे हो? अरे तहज्जुद की नमाज अंबिया अलैहिस्सलाम के ऊपर फ़र्ज़ है। तहज्जुद की नमाज का क्या मुकाम है तुम लोगों को क्या मालूम? तू चार व्यूज़ के लिए और चार पैसों के लिए, तेरे को पैसे होना तो बोल हम लोग चंदा करके पैसे देते तुम्हारे को, मगर अल्लाह के लिए जो है तुम लोग ऐसे वीडियोस मत बनाओ। तमाम यूट्यूबरों को मैं वार्निंग दे रहा हूँ। और ये जो मुनव्वर फारूकी को, इसको फारूकी को आज लेके आए लोग, उनको मैं कह कहूँगा कि तुम लोग बिल्कुल नस्ल हराम हो, तुम लोग मुसलमान नहीं हो, क्योंकि वो वाक़या शायद तुम लोग भूल गए राजा सिंह वाला।
और ये एक्सपो के नाम के ऊपर हैदराबाद के अंदर जो कुछ हो रहा है, मैं तमाम उलमा इकराम से कहूँगा कि इसकी मजम्मत करें। आप बैठ के तमाशा देखना आपका काम नहीं है। आलिमों का, हमारे हमारे मौलानाओं का, आलिमों का, मुफ्तियों का, आप लोग उसके ऊपर फतवा सादिर कीजिए, बोलिए कि ये गलत है और जो है रमज़ान के तक़द्दुस को पामाल करने नहीं दिया जाएगा, चाहे वो सानिया मिर्ज़ा की बहन रहो या असदुद्दीन असद अजहरुद्दीन का बेटा हो, चाहे कोई हो। इन लोगों को इस्लाम से क्या ताल्लुक़ है? इनको ये नमाजी हैं लोग, मैं नहीं समझता ये लोग रोज़ा भी रहते होंगे या नमाज भी पढ़ते होंगे ये लोग, ना तरावी पढ़ते होंगे ये लोग। सानिया मिर्ज़ा आके कह रही हैं कि ऐसे रोज़गार मिल रहा है, रोज़गार तुम लगा के दो बीबी, बहुत पैसा तुमने कमाया, कोई एक रोज़गार अच्छा लगा के दो लोगों को। कभी हैदराबाद के लोगों को तुमने कुछ काम किया? तुम जो कमाए पैसा दुबई में रखे पैसा, तुम्हारा पैसा तो जो है तुम उसके साथ जो है इंजॉय करें लाइफ शोएब मलिक के साथ। अब ये हैदराबाद के माहौल को आप ख़राब कर रही हैं। बहरहाल मैं तमाम मुसलमानों से गुजारिश करूँगा कि आप मेरे वीडियो को Like करें, Share करें और आगे तक पहुँचाएँ। और तमाम उलमा इकराम को मैं अदबन गुजारिश करता हूँ, माह रमज़ान मुबारक के <coughs> इस मुक़द्दस महीने के ताख़ रातों में आखिरी अशरे का जो है लोगों को, आवाम को, इन लोगों को बताएं। ये यूट्यूबरों की समझ में नहीं आएगा। ये लोग जो पैसे कमाने के लिए धंधा करने वाले, धंधा करने वाले, ये इन लोगों की समझ में नहीं आएगा कि ताख़ रात क्या है। एक हज़ार साल की एक ताख़ रात है। उस ज़माने में सहाबा इकराम ने कहा, या रसूलुल्लाह, मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में हज़ार हज़ार नौ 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 साल की उम्र होती थी, उनकी उम्मत नौ नौ साल इबादत करती थी, लेकिन हमारी उम्र बहुत कम है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आपके लिए लैलतुल क़द्र जो है अल्लाह ताला ने <coughs> आपको अता की है, मेरी कौम को, मेरी उम्मत को, जो हज़ार साल के बराबर है, एक हज़ार साल के बराबर एक रात है, उसमें इबादत करो। ये शॉपिंग करो नहीं बोले, जाके जो है यहाँ पे लेके आके रवीना टंडन को देख के चीखा मारो नहीं बोले। क्या हिसाब से रवीना टंडन को ला रहे हैं, क्या हिसाब से आप करिश्मा कपूर को ला रहे हैं, क्या हिसाब से वहाँ चीखा मार रहे हैं नौजवान टोपियाँ पहनकर खड़े के। यानी हैदराबाद के माहौल को ये लोग तबाह बर्बाद कर रहे हैं, इनका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये जो इस इलाके में रहते हैं, जो माहौल में इन लोगों की परवरिश हुई है, उनका माहौल, उनका चट्टमी जो है, नाम का मुसलमान है इनका, लेकिन ये लोग हकीकत में मुसलमान नहीं हो सकते। मैं तो इनको कहूँगा कि ये मुसलमान ही नहीं है। बहरहाल आप लोग इसकी जो है ज़्यादा से ज़्यादा मजम्मत कीजिए। खुदा हाफिज़।
अब आपको गुर्दे में और पित्ते में पथरी यानी किडनी स्टोन या गैल ब्लैडर स्टोन होने पर नहीं है घबराने की ज़रूरत। शहर हैदराबाद में सालों से इस इलाज के लिए ख़ानदानी सिलसिले से चला आ रहा है भरोसेमंद नाम आर एस यूनानी फार्मेसी, जहां पर ख़ास तौर पर पित्ते में मौजूद पथरी और दोबारा पथरी ना होने का किया जाता है मुकम्मल इलाज। आपको इस दर्द से हमेशा के लिए मिल जाएगा छुटकारा।
No side effects, no operation. तशख़ीस करते हुए दवाएं की जाती है फराहम। तो देर ना करें, जल्द ही तशरीफ़ लाए। R S Unani pharmacy, Bahadurpura X road, opposite Canara bank, Hyderabad. मज़ीद तफसीलात के लिए रब्त करें nine three nine zero six one zero four three six पर।
खबर है शहर की,
खबर है गांवों की,
खबर है सारी दुनिया की।
7H News
पसंद आए तो Like कीजिए और Subscribe करना ना भूलें।
Share कीजिए
7H News.
7H News.